हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक तो माई यूटूब चैनल वैशनवी फ्री एजूकेशन क्लासिस मैं हूँ वैशनवी स्वर्णकार, आपका अपने यूटूब चैनल में स्वागत करती हूँ दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है गुपतकाल के प्रमुख मंदिर कौन सा टॉपिक है, गुपतकाल के प्रमुख मंदिर, ठीक है, तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं ठीक है, पहले तो हम आपको टाइमिंग बता देते हैं, सुबह हमारी क्लास होती है, एक आठ बजे और एक रात को होती है, दस बजे, ठीक है, तो ये दो टाइम आपको इस चैनल पर उपस्थित होना है, ठीक है और अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है, तो हमने प्लेलिस्ट बना दी है, थियोरी की भी, प्रैक्टिस सेट की भी, बकाईदा टेस्ट की भी है जाता है भूम्रा कौन सा है पहला मंदिर एक सेकंड पहला जो मंदिर है वो है शिव मंदिर पहला मंदिर जो है वो है शिव मंदिर ये शिव मंदिर कहां है भूम्रा में है कहां नागोद में और इसका स्थापना वर्ज कब है यह है पांच सो इसवी ठीक है तो शेव मंदर कहा है यह है भूमरा नागोद में और कब होती है स्थापना पांच सो इसवी में ठीक है दूसरा आता है दशावतार मंदर कहा है यह है देवगड में देवगड ललितपुर में कहां ललितपुर में देवगड ललितपुर में है उत्तर प्रदेश में पढ़ता है और यह कम पांच सो इसवी में इसकी भी स्थापना होती है तो देख रहे हैं दश्रावतार मंदर कहा है यह देवगढ़ ललितपुर में और कब होती है स्थापना पांसवी स्वी में शिव मंदर की कब होती है भूमरा नागोद में पांसव में समझ गए फिर नेक्स्ट चलते हैं तो नेक्स्ट पॉइंट आता है विश्नु मंदर कहां है विश्नु मंदर यह गुपतकाल के पढ़ रहे हैं हम सबी ठीक है तो ध्यान रखिए का गुपतकाल के हैं सही नहीं कोई भी उठा के रखती है तो विश्नु मंदर कहां पर है यह जबलपुर में तिगवा पढ़ता है एक जगए है तिगवा में जबलपुर मंदर जबलपुर में स्वारी जबलपुर में कौनसा मंदर है विश्नु मंदर है और यह कब बनाये गया था यह बनाये गया था पांच सुईस भी में ठीक है फिर नेक्स्ट आता है नेक्स्ट आता है लच्मण मंदिर कहां है करिए कमेंट और लच्मण मंदिर की विशेस्ता क्या है ये जो लच्मण मंदिर है ये है ना तो ये इटों का बना हुआ है कब बना हुआ है इटों का बना हुआ है और ये कहां पर है ये रायपूर 36 गड़ में सिर्पूर जगय पढ़ती है कहां पर रायपूर और 36 गड़ में ठीक है तो ये कैसा बना है ये इटों का बना है और विश्णु मंदिर कहा है तिगवा जगलपुर में पांसु इसापूर्व में ये भी पांसु इसापूर्व में ही बना था ठीक है नेक्स्ट चलते है तो नेक्स्ट आता है विश्णु मंदिर विश्णु मंदिर गुप्त काल का कहा है तो ये है एरण में ये कहां पड़ता है ये सागर जिला में मद्ध प्रदेश में पड़ता है और इसको भी कब बनाये गया है 500 ECV में बनाये गया है ठीक है फिर नेक्ष्ट आता है भीतर गाओं का मंदिर कौन सा भीतर गाउं का मंदर ये कहां है तो ये है कानपूर उत्तर प्रदेश में कहां कानपूर में है उत्तर प्रदेश में है और ये पता है ये केवल इटो से बनाए गया है इटो का मंदर है ठीक है गुपतकाल का है ये पांसुईसा पूर ये बहुत पूचे जाता है भीत चलते हैं तो आता है धमेक स्थूप, बहुत IMPORTANT है धमेक स्थूप, धमेक स्थूप की एक विशेस्ता है कि भीतरी हिस्सा है जो वो इटो का Rubana हुआ है, ये भी कब बना है? ये पांसु इस्वी में बना है और कहां पर है ये धमेक इस्टूप तो ये है शारनाथ बरारसी में ठीक है बरारसी में है फिर आता है पारवती मंदिर ये कहां पर है ये नचना कुठार में है नचना कुठार कहां पढ़ता है ये पढ़ता है मद्ध प्रदेश में पन्ना जले में मद्ध प्रदेश के पन्ना जले में तो धम ये किस्तूप कब बनवाये गया पान्सो में और शारनाथ मंदर कहा है वाराणसी में और पारवती मंदर कहा है नचना कुठार में कहां पर मद्ध प्रदेश में और ये कब बनवाए गया था ये 620 में ठीक है फिर नेक्स्ट चलते हैं तो नेक्स्ट पॉइंट आता है नालंदा नालंदा कहां है ये बिहार में और इधर पर कौन सा मंदिर है यहां पर मंदिर ये इस तूप जो भी है तो ये है बौध महा बिहार है बौध महा बिहार ठीक है तो ये भी कब बन वाए गया 500 में समझ में आ गया होगा तो नालंदा बिहार बौध महा परिवार ये तो यहां से हमारे गुपतकाल के मंदिर या इस सूप कम्पलीट हो जाते हैं ठीक है तो जिसको भी अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडि तो चलते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाबाएं